Hello everyone, so आज के इस वीडियो में हम लोग लेकर आये हैं यहाँ पर focal length of concave lens using convex lens तो इस वीडियो में हम लोग देखेंगे कैसे concave lens का हम लोग focal length निकालेंगे using convex lens ठीके, थोड़ा सा theoretical part पर आते हैं किसी भी lens का जो focal length होता है उसके लिए एक relation हमारे पास होता है 1 by F is equal to 1 by V minus का 1 by U, ठीके, तो यहाँ से अगर हम इसको simplify करें तो F is equal to कितना होगा UV upon में U minus V, U क्या होता है आपका object का distance, ठीके, pole से या optical center से और V क्या होता है आपका image का distance इसको देखते हैं हम लोग आगे ray diagram के अंदर में, तो देखें यह हमारे experiment का यहाँ पर setup होगा यह हमारे पास एक convex lens होगा, ठीके, इसके लिए हम लोग ने देखें यहाँ पर क्या रखा, initially का object को यहाँ पर हम लोग place करेंगे और इस convex lens से इस object की जो image है, इसको हम लोग क्या करेंगे, note करेंगे तो यह हम लोग कैसे करते हैं, हम लोग ने पिछले वीडियो के अंदर देखा था, जब हमने convex lens का focal lens निका रहा था ठीक, फिर हमारे पास क्या eye, मतलब इस lens का जो image बन रहा है, इसको हम लोगो ने क्या क्या, note किया, अभी हम लोग क्या करना है, देखो ध्यान से, इस lens और इस pin के बीच में लोगो ने क्या करा है, यहाँ पर एक concave lens को put किया, अभी concave lens का का काम क्या होता है, यह ray को क्या करता है, diverge करता है, मतलब कि जब यह concave lens यहाँ पर नहीं था, तो यह जो rays थी, आकर कहाँ पर मिल रहे थी, इस point के उपर, that is our eye, आई के उपर आकर क्या हो रहे थी, मिल रहे थी, अभी इस lens को लगाने से, यह ray क्या होगे, यहाँ से diverge होगे, तो diverge होगे, तो देखिए दूर कह यहाँ पर आई डेश पर जाकर क्या हो रहे है, मतलब कि initially हम लोग कॉन्वेक्स लेंस को लगाएंगे, इसकी location को नोट करेंगे, इमेज की, बीच में हम लोगों नहीं हाँ पर क्या रखा है, concave lens, अभी हम लोग further image की location को नोट करेंगे, इसको हम नहीं क्या बोलती है, आई ठीक है, और अब इस virtual object की जो image बन रही है, रही क्या होगे, यहाँ से देखेंगे, डाइवर्ज होई, तो इसकी जो image बन रही है, आई डेश पर, तो इस lens से, मतलब की O2 से, इस point का जो distance है, इसको हमने क्या बोला है, यहाँ पर देखेंगे, वी, ठीक है, तो यहाँ पर दे करेंगे, then हम लोग क्या करेंगे, इसकी वज़े से, जो image बन रही है, फाइन, उसको हम लोग यहाँ पर क्या करेंगे, नोट करेंगे, ठीक है, तो अभी आप लोग यहाँ पर देख सकते हो, simply, कि इस O2 से लेकर इस I का जो distance है, इसको हम क्या बोले, यू, ठीक है, और O2 से I' का जो distance, इसको हम लोग यहाँ लिखा, दो यहाँ से हमारा क्या आ गया, यू और V इसको हम लोग इस formula में put करेंगे, और इसको हम लोग क्या करेंगे, सिंप्लिफाइ करेंगे, और focal length यहाँ पर calculate करेंगे, उसके पहले एमको एक rough focal length निकालना होता है, convex lens का, तो हमारे कें, में जो convex lens इसका rough focal length कितना है 20 cm कैसे निकालते हैं यह हम लोगों ने पिछले वीडियो में डिसकस किया है एक बार आप जाकर आई बटन पर क्लिक करके वो वीडियो को देखिए चलिए हम लोगों के उपर आते हैं यहाँ में चलिए देखिए हम लोगों का यहाँ पर सैट अप यह हमारा object pin है object पिन को हम लोगों ने रख रखाए देखिया ऑभी कितने पर जीरो के उपर हमने इसको रखा है इसके बाद हम लोगों क करके इसको 20 तो हमने उसका double करके 40 के उपपर इसको place किया अभी initially हम लोग क्या करेंगे इस concave lens को यहां से हटा देते हैं ठीक है हम क्या करने वाले हैं कि इस object की जो image है ठीक है इस lens में से देखेंगे और image pin के उपर इसकी location को note करेंगे तो चलिए देखते हैं चलिए देखें हम लोग यहां पर image pin वाली side पर आ चुके हैं अभी आप लोगों को lens के अंदर में दिख रहा होगा यहां पर हम लोगों का क्या है object जो है उसका inverted image हमको यहां पर बनता वा दिख रहा है ठीक है tip to tip यहां पर देखें मैच हो रहा है अभी हम लोग क्या करेंगे यहां पर इसको देखें चाहिए उसका मतलब क्या यह देखें दुनों के बीच के आओ गया सेप्रेशन डिस्प्लेसमेंट यह इस परले करना परले क्षों को कैसे करते हैं पैलेक्स को रिमूब करने के लिए हमें इसको मूघ करना पड़ेगा है तो इस image की location को मैं क्या दिखें मूव कर रहा हूं एंड साथ में पैरलेक्स को अगेन देखते जा रहा हूं पैरलीक्स हमारा रिमूव भूव या नहीं हुआ ठीक है और देखिए अभी हल्का साथ पैरलेक्सा हम लोगों को दिख रहा है गी के इसको भी रिमूब कर देते हैं शाजब यहांपर हम लोगों का पेरलेक्स रिमूव ओते हैं देखिए अमने मुव किया दोनों का जो मूवेंट इमेज का और मेज्ट पिन का साथ में हो रहा है टीक पैरलयक्स रिमूव फालो काकरने कारते हैं नोट करते हैं तो देखिए यह हमारा object pin था, इसका location आपको दिख रहा है, यहाँ पर कितना है 0 cm, उसके बाद यह हम लोगों का है lens, तो lens का location हम देख लेते हैं, lens का location देखिए कितना है आपका, exactly 40 के उपर है, ठीक है, और इसकी जो image यहाँ पर बनी है, इस image की location को अभी हम लोग देख लेते तो यह reading को हम लोगों ने note किया, O हमारा 0 पर था, L1, lens जो था हमारा 40 पर था, और उसकी image कितनी बन रही है, 82.8 के उपर, अभी time है हम लोगों का, कि हमको यहाँ पर क्या करना है, इस lens और उस image की pin के बीच में हमको हमारा जो convex lens है, concave lens है, जिसका focal length find करना, उसको place करना है, द साय है, यह concave lens है, इसके अंदर आप देखी कि वहाँ पर आपको एक inverted image दिख रही है, ठीक है, तो हमारा जो object pin रखावा था, उसका inverted image हम लोगों को यहाँ पर दिख रहा है, अभी हमको क्या करना है, यहाँ पर image pin जो है, इसको यहाँ पर place करना है, parallax को remove करना है, ठीक है, औ और हमको इसकी location find out करना है, जहाँ पर हमारी जो image बन रही है, ठीक है, वो और यह pin, दोनों क्या करें, साथ में move करें, दोनों की बीच में parallax ना हो, देखते हैं दोनों की बीच parallax है क्या, ठीक है, दोनों को move करने पर, दोनों बिल्कुल साथ में move कर रहें, हलका सा मुझे य देखे, image pin को भी हम लोगों ने set किया है, अभी हम लोग मूव करके देखते हैं, क्या दोनों साथ में move कर रहें, यानी, देखे, object, आपका जो object का image हम लोगों का बना है, inverted वाला, ठीक है, अंदर में जो आपको image दिख रहा है वो, और हमारा image pin है, दोनों देखे, क्या कर रह लेते हैं, कितना आ रहा है, ठीक है, यहां से अगर आप देखेंगे, केरफुली, यह 75 है हमारा, इसके वन डिविजन पहले, means 74 के उपर, 1 cm पहले, 74 हमारा क्या है, reading है, concave lens का 74, और इसको अगर आप देखेंगे, तो यह आपको देखेंगे, यहां पर image जो आ रहे है, इसकी यह आपका है 90, 90 के 123 डिविजन पहले, means 89.7, note कर लेते हैं, चलिए देखें, reading को हम लोगों ने note किया, हमारा जो concave lens था, वो 74 पे था, उससे जो image बन रहे थी, वो कितना था, 89.7, इसका मतलब क्या, यह हम लोगों का location था, ठीक है, यह lens हो गया, O2 से लेकर यहां तक का जो distance है, ठीक है, वो लोगों को निकालना है, तो O2 हमारा क्या है, concave lens का position, और यह जो हमारा point है, किसका है, हमारा initial image का position, यहां से आप देखिए, कि यह जो है, हमारा I है, initial image बन रहा था, convex lens का, यहां से अगर मैं इस L2 का distance निकालता हूं, तो यह कितना आएगा, 6 and 2, 8.8, तो यह से देखिए, I' O2 का जो distance है, 89.7 minus 74, तो यह आएगा आपका 15.7, तो यह हमारे पास U आ गया, V आ गया, formula क्या है, हम लोगों को का focal length का U into V upon U minus V, तो हम लोग यहां पर इसका calculation कर देते हैं, देखिए, 8.8, ठीक है, into 15.7 upon दोनों का difference, तो 15.7 में से अगर मैं 8.8 को क्या करता पाइनस करता हूँ, ठीक है, यह value निकल कर आएगे, 6.9, ठीक है, 6.9, तो अभी आपको इसका calculation करके मुझे comment section में बताना है कि value कितना आ रहे है, nearly आपका 20 cm के एपरोक्स आएगा, because हम लोगों ने यहां पर जो concave lens का use किया है, इसका जो focal length है, आपका 20 cm, तो answer आपका कितना 20 cm के एपरोक्स, ना एक reading हम लोगो ने निकाली, इसी तरह से आप 2-3 reading को और calculate कर सकते हैं, कैसे निकाल सकते हैं, just अभी हम लोग क्या करें, इस convex lens का जो location है, अभी हम ने इसको कहा रखा था, इसको अभी हम लोगों ने रखा था, 40 के उपर में, ठीक है, तो इसको हम object है, इस object का image हम लोग इस pin के उपर देखने वाले, सेम प्रोसेजर को repeat करेंगे, हमारे पास 2-3 reading और आ जाएगा, तो इस तरह से आप इस experiment को perform कर सकते हैं, I hope आपको इस experiment समझ में आया होगा, ठीक है, यहाँ तक बने रने के लिए बहुत बहुत शुक्रिया, जैहिन, वंद